Hello dear children, how are you all? A warm welcome to online English classes. और डियर स्टूडेंट्स, आज हम 10th क्लास की फर्स्ट फ्लाइट बुक की पहली poem Dust of Snow पढ़ेंगे। Dust of Snow written by Robert Frost. इसको हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे। इस वीडियो लेक्चर में हम पोइट के बारे में भी पढ़ेंगे, summary पढ़ेंगे, डिफ़िकल्ट वर्ड मीनिंग्स भी पढ़ेंगे और अंत में जो कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस हैं उनको भी डिस्कस करेंगे। सो ये लेक्चर जो है आपके लिए एक कंप्लीट पैकेज है, अंत तक ज़रूर देखें, don't miss it. Dear students, आपने कुछ ओमन्स के बारे में सुना होगा, यानी शगुन के बारे में सुना होगा। कुछ बुरे शगुन होते हैं, कुछ अच्छे शगुन होते हैं, जैसे कि बिल्ली का रास्ता काटना या किसी के पीछे से छींक मारना या खाली मटके का दिखना। इन सब को आपने अपने बड़े बुजुर्गों से सुना होगा कि ये अच्छे संकेत नहीं होते, अच्छे संकेत नहीं माने जाते। लेकिन प्रिय विद्यार्थियों, आज की हमारी poem Robert Frost ने इन सब बातों को नेगलेक्ट किया है, नकार दिया है और उन्होंने एक छोटी सी घटना के माध्यम से हमें बताया है कि किस प्रकार से किसी भी घटना से हम सीख सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं जीवन में। आपने फिल्मों में या बहुत सारी कविताओं में या अपने लेसन्स में जो बर्ड्स का यूज़ किया होता है देखा होगा, बड़े ही प्यारे दिखने वाले या बहुत ही मधुर आवाज़ वाले पक्षी का चुनाव किया जाता है, जैसे कोयल, मोर, हंस या बुलबुल। इन सब पक्षियों का प्रयोग होता है क्योंकि इनको अच्छे संकेत माना जाता है, ये अच्छे ओमन माना जाता है इनको। लेकिन आज की जो हम पोइम पढ़ रहे हैं, इस पोइम में Robert Frost ने दो बहुत बड़े संकेत लिए हैं, बहुत बड़े संकेतों का प्रयोग किया है। आ, एक करो का प्रयोग किया है और एक हेमलक यानी कि सिंबल्स के रूप में इनको प्रयोग किया है। और both are often considered as bad omens, यानी दोनों को ही बुरे शगुन माना जाता है। करो को अक्सर डार्कनेस और उदासी का या नेगेटिविटी का सिंबल माना जाता है। इसी प्रकार से हेमलक ट्री को भी बैड ओमन माना जाता है, सैडनेस और पॉइजन का। देखिए कितने सुंदर तरीके से पोइट ने इनका यूज़ किया है। तो first of all we will discuss something brief about the poet Robert Frost. Robert Lee Frost was born on 26 March 1874 in San Francisco, California, US. इनका जन्म 26 मार्च 1874 को सैन फ्रांसिस्को, कैलिफोर्निया, अमेरिका में हुआ था। हालांकि इनका जो पालन पोषण हुआ है वो एक सिटी में हुआ है, शहरों में ही हुआ है लगभग, लेकिन फिर भी रूरल लाइफ के बारे में यानी कि ग्रामीण जीवन के बारे में बहुत कुछ लिखते हैं। He is known as a nature poet. Nature poet के रूप में इन्हें जाना जाता है। Frost was nominated for the Nobel Prize in literature 31 times. Nobel Prize के लिए इनको 31 बार नॉमिनेट किया गया था। और भी बहुत सारे प्राइज इनको मिले हैं। पुलिट्जर प्राइज जो लिटरेचर में इनको 4 बार मिला है, 1924, 31, 37 और 1943 को। He died on 29 January 1963 in Boston. Boston जो अमेरिका का एक शहर है उसमें इनका देहांत हो गया था। और इनकी एक पोइम आपने 9th class में भी पढ़ी होगी, द रोड नॉट टेकन। बहुत अच्छी पोइम है, मैसेज गिविंग पोइम। और similarly this poem is also a very good poem. This poem also gives us a very great message. So first of all हम अब सेटिंग ऑफ द पोइम को डिस्कस करेंगे। The poem is set in the lap of nature. क्योंकि नेचर पोइट माने जाते हैं इसलिए ये पोइम भी इनकी नेचर की गोद में ही सेट की गई है। It is a very cold day and snow is falling. बहुत ही ठंडा दिन है और बर्फ़ गिर रही है। There is a hemlock tree and a crow is sitting on one of its branches. एक हेमलक ट्री है जिसका हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, जिसको हिंदी में धतूरा कहते हैं। बड़ा ही जहरीला माना जाता है इसको, पॉइजनस ट्री माना जाता है। नॉर्थ अमेरिका में बहुत मिलता है ये पेड़। तो poet is standing beneath this tree और पोइट भी इसी पेड़ के नीचे खड़े हैं। This is the setting of the poem. Poem बहुत ही छोटी सी है, only two stanzas are there in this poem. तो देखिए पहला स्टेंजा जो है, the way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had rued. यानी कि किस प्रकार से पोइट बता रहे हैं कि मैं एक पेड़ के नीचे खड़ा था और उस पेड़ के ऊपर एक करो बैठा है और उसने Dust of Snow यानी कि कुछ कण गिराए बर्फ़ के मेरे ऊपर पंखों से फड़फड़ा करके, और इससे मेरे मन को एक बहुत बड़ा बदलाव मिल गया, मनोदशा को, और इस प्रकार से मेरा जो दिन खराब होता जा रहा था उसको इसने बचा लिया। आगे कंप्लीट इसकी जानकारी हम समरी में पढ़ेंगे। सम डिफ़िकल्ट वर्ड मीनिंग्स देखिए। Shook down means jerked and cast off, यानी कोई चीज़ को नीचे की ओर गिराना। Dust of snow, fine particles of snow, छोटे छोटे कण बर्फ के। Hemlock, this is a poisonous tree with small white flowers, इसके छोटे छोटे सफ़ेद फूल होते हैं और बड़ा ही पॉइजनस माना जाता है। रूड मीन्स रिग्रेटेड, पश्चाताप करना, because of its bad results, क्योंकि कुछ परिणाम बुरे निकले हुए होते हैं। तो समरी देखिए, it is a highly symbolical poem, बड़ी संकेतात्मक या प्रतीकात्मक पोएम है ये। It is very short poem, बड़ी छोटी सी पोएम आप देख ही चुके हैं। There are only two stanzas in this poem. At its surface, अगर हम इसकी बिल्कुल साधारण तरीके से इसको देखें, it tells a very trivial incident, एक छोटी सी घटना बताता है ये। The poet is standing beneath a hemlock tree, poet जो है एक हेमलक ट्री के नीचे खड़े हैं। He is in a very bad mood, वो उनका जो मूड है बड़ा ही सैड है, उदास है। सोरो एंड डिजेक्शन है सेटल्ड ऑन his heart, दुख और संताप जो है उनके मन में बस गए हैं, मन पर आकर के बैठ गया है दुख। It is very cold and snow is falling. ठंड बहुत है, बर्फ़ गिर रही है। The poet is thinking about something, कुछ सोच रहे हैं poet. Thus he waste some part of his day, इस प्रकार से उन्होंने अपना दिन खराब कर दिया है थोड़ा बहुत। A crow is sitting on one of the branches of the tree. इसी पेड़ की एक टहनी के ऊपर पक्षी बैठा है crow. Its wings get covered with fine particles of snow. बर्फ के कण इसके पंखों पे हैं। The crow shakes itself and snow falls on the poet. आपने सर्दियों में पक्षियों को अपने पंख हिलाते हुए देखा होगा बैठे बैठे, इसी प्रकार से कोया कौवा भी अपने पंखों को हिलाता है। The poet comes into his sense, और जैसे वो बर्फ़ के कण उसके ऊपर गिरते हैं पोइट के ऊपर, तो पोइट एकदम जाग जाता है। This little incident brings about a sudden change in the poet's state of mind. और इस छोटी सी घटना ने बहुत बड़ा बदलाव ला दिया उनके मन के अंदर, मनोदशा के अंदर। He feels that it has saved the rest part of his day. अब वो ये महसूस करते हैं कि हो, मैंने अपना दिन बचा लिया है इस छोटी सी घटना के कारण, नहीं तो मेरा दिन खराब होता जा रहा था। Now he won't let his day be wasted simply because the snow is falling. अब अपना दिन ये वेस्ट नहीं करेंगे क्योंकि बर्फ़ भी गिर रही है। Like the crow he too will shake off his inertia, अपनी जड़ता, इनर्शिया मीन्स जड़ता, कि वो अपनी नेगेटिविटी को अब शेक ऑफ कर देंगे और अपना काम हर रोज़ की भांति करेंगे। लिटरेरी डिवाइसेस पोइट ने हमें यूज करके दिखाई है कुछ इस पोइम के अंदर। सबसे पहले राइमिंग स्कीम डिस्कस करते हैं। तो इसकी राइमिंग स्कीम जो है A B A B C D C D है। ये पोएम की राइमिंग स्कीम जो होती है इसके ऊपर कंप्लीट एक चैप्टर है, हम आगे नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे लिटरेरी डिवाइसेस के ऊपर पूरा का पूरा, जिसको फिगर्स ऑफ स्पीच भी कहते हैं। नेक्स्ट एलिट्रेशन, जिसको अनुप्रास अलंकार कहा जाता है हिंदी में, क्या होता है? The occurrence of the same letter और sound at the beginning of closely connected words. एक ही लाइन में कुछ लेटर्स या साउंड होती हैं जिनको बार-बार प्रयोग किया जाता है। जैसे हम देख सकते हैं हैज़ गिवन माय हार्ट, इसमें एच और एच, एच हैज़ में और हार्ट में यूज किया गया है ह साउंड, इसलिए ये अलिट्रेशन है। इसी प्रकार से and saved some part, saved में अस यानी स और सम में भी स, दोनों में स का प्रयोग किया गया है या एस लेटर का प्रयोग किया गया है, इसलिए this is also an example of alliteration, अनुप्रास अलंकार है ये। असोनेंस, ये भी एक अलिट्रेशन का ही पार्ट होता है, लेकिन इसमें क्या होता है देखिए, the repetition of a vowel sound throughout the line. Throughout the line का मीनिंग है पूरी पोइम में ही एक ही जो वोवल साउंड होती है उसका बार बार प्रयोग किया जाता है। जैसे शुक, शुक में ओ, ओ, डाउन में भी ओ, ऑन में भी ओ है, इस प्रकार से ओ की बार बार पुनरावृत्ति हो रही है, इसलिए ये क्या है, असोनेंस है। एंजैम्बमेंट का भी प्रयोग है। एंजैम्बमेंट क्या होता है? When the same sentence continues without any punctuation mark, जब स्टेंजा में कहीं भी पंक्चुएशन मार्क का प्रयोग नहीं किया जाता है, अगली लाइन स्टार्ट हो जाती है, तो इसे एंजैम्बमेंट कहते हैं और ये आप पूरी पोइम में देख सकते हैं। Some important questions let us discuss. Discuss करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। Where was the crow sitting? शाबाश, very good, you know very know it very well कि हेमलक ट्री पे बैठा है और क्या गिराता है, कुछ स्नो जो है डस्ट वो गिरा देता है। How has the dust of snow change the poet's mood? कैसे इस पोइट के मूड को चेंज कर देती है ये Dust of Snow, कि वो क्या है, एक बड़ा ही दुखी होकर के खड़ा है वहाँ पर, कुछ दुख को सोच रहा है अपने, और इसी प्रकार से क्या होता है, अचानक एकदम पक्षी फड़फड़ाता है अपने पंख और नीचे कुछ बर्फ के कण गिर जाते हैं, जिससे पोइट जाग जाता है और अपना दिन बचा लेता है। Next question number three, what is the message of the poem? संदेश क्या देना चाहता है poet? The poet wants to say that a trivial incident can bring a great change, कि एक छोटी सी घटना ही हमारे को जीवन में बहुत कुछ सिखा सकती है। सो डियर स्टूडेंट्स, कभी भी हमें निराश नहीं होना चाहिए, उदास नहीं होना चाहिए। पता नहीं क्या घटना हमारे जीवन को एक बड़े सकारात्मक रूप से आगे बढ़ा सकती है। He proves it through a very trivial incident of crows shaking of snow. ये छोटी सी घटना के माध्यम से दिखाता है कवि। The poet was standing beneath the hemlock tree, hemlock tree के नीचे खड़ा है। Sorrow and dejection had settled on his heart. Suddenly a crow shook down some dust of snow on the poet and the poet wakes from his sad mood. बर्फ गिरती है उसके ऊपर और इस प्रकार से वो अपने जो दुखी मन जो है उसका दुखी हो रखा था उससे उठ जाता है एकदम, और इस प्रकार से उसने अपना जीवन आगे की ओर बढ़ाने की सोचता है।
Next question, explain the symbols used by the poet in this poem. कौन कौन से सिंबल यूज करते हैं हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं। There are only two main symbols, और वो हैं हमारे, एक तो हेमलक ट्री है जो पोइट के सैड मूड को डिस्क्राइब करता है। Dust of snow is the sorrow, और वो जो दुख है वो Dust of Snow है जो पोइट के हृदय पे बैठ जाती है। और करो जो है is the shake, यही वो एक जर्क है, शेक है, हलचल है जो पोइट एक्सपीरियंस करता है अपने दिल में। इसी प्रकार से next question, how does the poet present nature in this poem? कैसे वर्णन करता है, कैसे प्रस्तुत करता है पोइट नेचर को इन इस कविता में? His descriptions of nature are real and based on minute observation. बड़ी ही माइन्यूट यानी कि बिल्कुल बारीकी से ऑब्जर्वेशन किया है उन्होंने। Poet sees deep symbolical meaning in each little incident of nature. Poet देखते हैं छोटी-छोटी घटनाओं में भी बहुत बड़े symbolical meanings. One can interpret these symbols in one's own way, और इन सिंबल्स को कोई किसी भी प्रकार से बता सकता है। कोई हो सकता है नेचर को फ्रेंड के रूप में भी बता सकता है और कोई दुश्मन के रूप में भी बता सकता है। So dear students, this is your poem Dust of Snow, जो हमने बिल्कुल कंप्लीट पढ़ी है, लाइन बाय लाइन, हिंदी में पढ़ी है, इंग्लिश में भी पढ़ी है, literary devices किए हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस किए हैं, अबाउट the poet भी हम पढ़ चुके हैं और डिफ़िकल्ट वर्ड मीनिंग्स भी पढ़ चुके हैं। इस प्रकार से डियर स्टूडेंट्स, ये पोएम आपकी बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही मैसेज गिविंग पोएम है। आप इसको बहुत अच्छे तरीके से पढ़ें और अपने जीवन में भी इसका मैसेज लागू करें कि कभी भी हमें उदास नहीं होना चाहिए। कोई छोटी सी घटना ही हमारे जीवन को बदल सकती है। I hope you have listened very carefully and you have understood this poem very carefully. Thanks a lot for watching.